हेलो फ्रेंड, आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। और अगर फ्रेंड आप न्यू है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। और आज हम अपनी वीडियो में ऐसे पौधे दिखाएंगे जिनसे हमें चौबीसों घंटे ऑक्सीजन मिलती है और देखने में भी बहुत प्यारे लगते हैं, जिनको आप इंडोर आउटडोर दोनों तरह के एरिया में लगा सकते हैं। सबसे पहले तो हम अपनी माता तुलसी से शुरू करेंगे। ये हमारे सभी के घरों में लगी होती हैं और इनको लगाना भी शुभ होता है और इनके लाभ भी बहुत होते हैं। अगर आपको कफ कोल्ड हो जाता है या फिर पेन हो जाता है तो आप इनकी चाय पीजिए, मतलब इनकी पत्तियों की चाय बनाकर पीजिए तो आपको बहुत लाभ होता है। आप इनकी सूखी पत्तियों का भी यूज कर सकते हैं और हरी पत्तियों का भी यूज कर सकते हैं। और इनका जो होता है रखरखाव भी बहुत आसान होता है। आप नॉर्मल गार्डन सोइल लें और उसमें कंपोस्ट मिलाकर, मतलब गोबर की खाद मिलाकर अपने पौधे को लगा लीजिए तो आपका पौधा बहुत ही अच्छी ग्रोथ करेगा और हरा भरा बना रहेगा। समय समय पर पानी देते रहना होगा। हमारी जो माता तुलसी होते हैं इन्हें हर रोज़ पानी चाहिए होता है। ये ऐसा नहीं है कि आप एक दो दिन दोगे फिर हफ्ते में छोड़ दोगे, नहीं, आपको डेली पानी देना होगा। और इन पर जो बीज आता है उसे समय समय पर हटाते रहना चाहिए, जिससे हमारे पौधे की एनर्जी वेस्ट ना हो। तो फ्रेंड, ये पौधा हमारे लिए बहुत अच्छा होता है। हमारे घर का वातावरण जो होता है सकारात्मक बना रहता है और देखने में भी बहुत प्यारा लगता है, हरा भरा होता है। ये कितनी वैरायटी आती है, इसकी तीन वैरायटी, वैसे तो ये पांच तरह के पौधे होते हैं पर ज़्यादातर घरों में तीन तरह के देखने को मिलते हैं। तो फ्रेंड, इसको आप ज़रूर लगाइए। साफ़ सफाई का ध्यान रखना होता है। जब भी आप माता तुलसी को लगाएं तो अपने जहाँ पर पोट रखा हुआ है साफ़ सफाई रखें। ये हमारा एरिका पाम है। एरिका पाम की जो पत्तियाँ होती है चमकदार होती हैं और बहुत ही मुलायम होती है। और जो इन्हें लगाने का तरीका होता है वो डिवाइड करके लगाना होता है, मतलब इनकी जड़ों के पास से छोटे छोटे बेबी प्लांट्स निकलते हैं जिनको डिवाइड करके दूसरे पोट में लगाना होता है। ये भी पौधा ऐसा है, आप इसको साइड एरिया में रख सकते हो और इंडोर भी रख सकते हो। ये पौधा आपका आसानी से चलने वाला होता है और ऑक्सीजन भी हमें ये भरपूर देता है। 24 घंटे ऑक्सीजन देने वाला पौधा है। तो फ्रेंड, इसको ज़रूर लगाएं और देखने में भी अच्छा लगता है। इसमें कोई कांटा नहीं होता है, किसी तरह का फ्रूट फल नहीं आता है, सिर्फ पत्तियों के लिए ही लगाया जाता है। इसकी जो पत्तियां होती हैं वे बिल्कुल ही हरी भरी होती हैं और बहुत प्यारी लगती हैं। आप इसकी पत्तियों को हरा भरा रखने के लिए कोई भी होममेड पेस्टिसाइड यूज कर सकते हो, जैसे ऑनियन पील्स का बनाकर। ये हमारा एलोवेरा है, इसका भी हमें बहुत बेनिफिट होता है, बहुत लाभ होता है। आप इसके पत्तियों से फेस पैक बना सकते हो, हेयर पेस्ट बना सकते हो और आप इसका जूस भी पी सकते हो।
जूस। अगर ये सब आपके पास इतना टाइम नहीं है तो आप इसका गुद्दा निकाल कर भी सुबह के टाइम खाली पेट खा सकते हो, जिससे आपके शरीर को बहुत लाभ मिलता है। और इस ये भी हमें 24 घंटे Oxygen देने वाला पौधा होता है। इसके भी छोटे छोटे बेबी प्लांट्स निकलते हैं जिनसे हमें डिवाइड करके लगा सकते हैं। ये इसकी पत्तियों से भी लगाया जाता है। इसको लगाना बहुत आसान है, इसे पानी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। इसको वेल ड्रेन मिट्टी चाहिए होती है और आप पानी दो तो इन्हें हफ्ते में एक बार पंद्रह दिन में पानी दे सकते हो। आप फुल सनलाइट में भी रख सकते हो और साइड एरिया में भी रख सकते हो, पानी में भी लगा सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। और ये बहुत अच्छे से चलता है। जब मई जून की जो धूप होती है उसमें इसकी थोड़ी पत्ती पीली पड़ जाती है और लचीली सी हो जाती है, पर फिर मौसम अच्छा होने पर इसकी पत्तियाँ खुद से ही अच्छी हो जाती हैं। तो फ्रेंड ये भी बहुत अच्छा पौधा है, आप इसको भी लगा सकते हो। ये हमारा जो है स्पाइडर प्लांट है, तो ये छोटा सा है, बाकी हमने निकाल दिए थे, बस ये कि ये बचा था तो इसे लगाया हुआ है। ये भी बहुत अच्छा पौधा है और बहुत अच्छी ग्रोथ करता है। एक सीज़न में ही बहुत सारे बेबी प्लांट्स बना देता है। इसके जो बेबी प्लांट्स होते हैं वे इसकी पत्तियों से ही होते हैं, मतलब इसकी पत्तियों पर बेबी प्लांट्स आते हैं, उन्हें डिवाइड करके आप दूसरे पोट में लगा सकते हो। ये वेरिकेटेड भी होता है और सिंपल भी होता है, दो तरह का आता है। मतलब इसकी जो पत्तियां होती है पूरी तरह ग्रीन भी होती है और इसे भी पानी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती और वेल ड्रेन मिट्टी में लगाया जाता है। आप हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हो, बहुत प्यारा लगता है जब इसकी पत्तियों पर बेबी प्लांट्स आ जाते हैं। ये भी चौबीस घंटे हमें Oxygen देता है, हमारे घर का वातावरण शुद्ध रखता है। तो ऐसे पौधों को ज़रूर लगाएं, क्योंकि अब वातावरण बहुत ही प्रदूषित हो चुका है। तो हम ऐसे पौधों को अपने घर में लगाएंगे तो हमारे घर का जो वातावरण होगा वो बहुत ही अच्छा रहेगा। और इसको आप इंडोर भी रख सकते हो और आउटडोर भी रख सकते हो। ये हमारा नीम का पौधा है। इसे तो हमें बड़े बुजुर्ग भी बताते आए हैं कि हमारा जो नीम का पौधा होता है बहुत अच्छा होता है। और हमारे बड़े बुजुर्ग जो थे वे कहते थे कि बड़ों का कहा और नीम का कहा एक समान होता है, कि बड़ों का कहना बच्चों को शुरू शुरू में कड़वा लगता है पर बाद में अच्छा। ऐसा ही हमारा नीम का है कि नीम को खाना शुरू शुरू में कड़वा लगता है और आप जब इसे हर रोज़ अपने रूटीन में लोगे तो आपको इसे खाने में अच्छा लगेगा और इसका बहुत लाभ होता है। आपके शरीर पर कोई अगर एलर्जी इन्फेक्शन हो जाता है तो उससे भी आराम मिलता है। और कई बार हमारे डॉक्टर भी फेल हो जाते हैं पर नीम का असर पूरा होता है। तो आप नीम को ज़रूर लगाइए, ये भी Oxygen देने वाला पौधा होता है। ये हमारा स्नेक प्लांट है, इसे आप छोटी सी पत्ती से लगा सकते हो और ये बहुत वैरायटियों में आता है। इसका लुक जो होता है एक सांप की तरह होता है और इसे आप इंडोर भी रख सकते हो, पानी में भी लगा सकते हो, इसे आप जहाँ चाहे वहाँ रख सकते हो, आप Bedroom में रख सकते हो। और आप इसे आठ दस दिन में एक बार धूप दिखाइए घंटे की और फिर आप इसे अपने रूम में ही शिफ्ट कर दीजिए।
ये हमारा एलोवेरा दूसरी वैरायटी का है, पर लाभ इतने ही हैं इसके जितने इस एलोवेरा के हैं। तो आप कोई सा भी एलोवेरा लगा सकते हैं, हमें सबसे लाभ इतना ही होता है। ये वैरायटियाँ अलग अलग आती हैं, उनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये हमारा रबर प्लांट है, ये वेरिकेटेड जो वैरायटी होती है वो वाला है और इसको लगाना भी बहुत शुभ होता है और देखने में बहुत अच्छा लगता है। इसकी पत्ती जो होती है चमकदार होती है, ये भी हमें चौबीसों घंटे ऑक्सीजन देता है। और शुरू शुरू में जब इसको लगाते हैं तो इसकी ग्रोथ थोड़ी रुक जाती है, फिर इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। आप इसके टॉप को काट कर जो ये हमारा होता है यहाँ पर इसकी कटिंग करके कटिंग दूसरी जगह पर लगा सकते हो और ये बहुत अच्छी ग्रोथ करता है। इसकी हर पत्तियों के पास से न्यू ब्रांच आती है, बहुत घना हो जाता है और देखने में बहुत अच्छा लगता है। और ये भी इसकी एक पत्ती हमारी आती है जो सिंपल में, वो हमारी पूरी तरह ग्रीन होती है, बहुत अच्छी लगती है, उसके अंदर बहुत ज़्यादा चमक होती है। और आप इनके लिए कोई भी अगर आप चाहे एप्सम सॉल्ट का भी यूज कर सकते हैं इनकी पत्तियों को हरा भरा बनाए रखने के लिए। नहीं तो आप अपना होममेड पेस्टिसाइड जो हमारा ओनियन पिल्स होता है वो बहुत अच्छा रिजल्ट निकालता है हमारे Indoor plants के लिए, उनकी पत्तियों को हरा भरा रखने के लिए। ये हमारा सिंगोनियम है, ये भी चौबीसों घंटे हमें जो होता है ऑक्सीजन देता है और हवा को प्यूरिफाई करता है। और इसको आप पानी में भी लगा सकते हो, इंडोर भी रख सकते हो, आउटडोर भी रख सकते हो। ये एक मनी प्लांट की तरह चलता है। अगर आपको इसको अपने पॉट में ही घना बनाना है तो जो इसमें से बेल निकलती है उसको काट सकते हो और इसे पौधे के रूप में बना सकते हो। बहुत घना हो जाता है, इसकी बहुत सारी वैरायटी आती है और आप जो मर्जी वो लगा सकते हो। सबका लाभ इतना ही होता है और सबसे हमें ऑक्सीजन मिलती है। तो फ्रेंड अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके भी बताएं। और आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मेरी वीडियो को पूरा देखा और इतना साथ दिया। Thank you for watching.